Hello friends, Divine Lights Association team के general awareness quiz segment में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, ये general awareness quiz segment सभी competitive exams के लिए हाथ से <coughs> बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं ये सेगमेंट। पहला क्वेश्चन है कि न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। आंसर मार्कोस ट्रोइजो को। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस एयरक्राफ्ट का नाम बताइए जिसे इंडियन एयरफोर्स द्वारा इंडक्ट किया गया है। Answer Tejas M K one F O C. ठीक, इंडक्ट करना मतलब उसके बारे में बताते हुए ये बोलना कि ये आज से हमारी इंडियन एयरफोर्स का हिस्सा है, मतलब इंट्रोड्यूस कराना। ठीक है, नेक्स्ट, किस रिटेल कंपनी ने Karnataka state mango department and marketing corporation के साथ एमओयू साइन किया है? आंसर है फ्लिपकार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैटबॉट का नाम बताइए जिसे national payment corporation of India द्वारा लॉन्च किया गया है। आंसर पी ए आई। ठीक है, तो ये चैटबॉट क्यों लॉन्च किया गया होगा? क्योंकि इससे जो एन पी सी आई के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, उनके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस वगैरह जाने जा सकते हैं और कौन सा प्रोडक्ट आपके लिए फ़ायदे का रहेगा उसको चुन करके आप उसी हिसाब से वो उसी प्रोडक्ट को लेकर के काम कर सकते हैं, अपना जो भी उपयोगी काम हो। ठीक, नेक्स्ट, ईंधन की इफिशियंसी को बढ़ाने तथा कार्बन फुटप्रिंट्स को कम करने के उद्देश्य से किस संस्थान ने यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ टेक्सास और यूनाइटेड स्टेट्स आर्मी लैब के साथ मिलकर मैग्नीशियम एलॉय विकसित किया है? आंसर होगा आईआईटी मद्रास। नेक्स्ट क्वेश्चन, वो कौन सा पेमेंट बैंक है जिसने किसानों और छोटे तथा मझोले उद्योगों को चलाने वाले लोगों के लिए कस्टमाइज फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स क्रिएट करने के उद्देश्य से मास्टर कार्ड के साथ साझेदारी की है? Answer Airtel payment bank. Next question, Ickabog नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? Answer J K Rowling. Next question, Oriental insurance company के चेयरमैन के रूप में किसे चुना गया है? Answer S N Rajeshwari.
नेक्स्ट, अपने 2.6 बिलियन हिस्सेदारों के लिए किस कंपनी द्वारा व्हाट्सएप चैटबॉट लॉन्च किया गया है? Answer Reliance Industries Limited. Next question, New Development Bank के चीफ रिस्क ऑफिसर और उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? आंसर अनिल किशोरा को। Next question, stock exchange securities में क्या शामिल नहीं है? आंसर है रिवर्स रेपो रेट। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बैंकिंग की परिभाषा किस अधिनियम में दी गई है? आंसर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में, यानी बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट उन्नीस सौ उनचास में। Next, State Bank of India की स्थापना कब हुई? आंसर 1 जुलाई 1955 में। नेक्स्ट, हवाला ट्रांजैक्शंस को किस अधिनियम के जरिए नियंत्रित किया जा सकता है? Answer Foreign Exchange Management Act, FEMA Act, FEMA, Foreign Exchange Management Act. ठीक है, ये फेमा का फुल फॉर्म है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, एसएमई का फुल फॉर्म क्या है? Answer small and medium enterprises. ठीक, तो दोस्तों इसी लास्ट सवाल और लास्ट जवाब के साथ हमारा ये सेगमेंट यहीं पर होता है खत्म। लेकिन फ्रेंड्स, हम आपसे एक रिक्वेस्ट जरूर करेंगे, वो ये कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना, तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत न सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।